सर्थाना चकातना का विस्तार मा रेता वेपारी ने फोक्स स्वरेक्स कम्नी मा रोकान करवाना बहाने रुप्या चाउद लाग चुमतिर हजार पड़ावी लेवना प्रक्रण मा शुरत साइब क्राई में त्रण आरोपियों ने चरपी पाड़ी पांच रेप पुरिया छे पुरोईतने वा नवर फोन करी फोक्स रेक्स कम्नी मा इन्वेच्ट करवानी लोछभामनी स्कीमों आपी हती कम्नी मा रोकान करवा थी साइट ती जित्त्येड अबरतर मर्शे त्रण मा बहा है वे थी Florian संझे पासे थी आंगडिया पेडी मार्फ वते रुप्या पंदर लाग पचासेजर पड़ा आवी हाता त्यार बाद वेपारी संजी भाई ना खाता मा थोड़ा दिवस पची सित्यल लाग एकाणो जार नो बधारो थयो चुवा मड़ी होतों वेपारी चुविस लाग पचासेजर नी विड़ोड करवानी रिविक पेस्ट नाकवानी कमनी द्वारा कैंसल करवा मा आवी हती कमनी ए मातरच चोतीर अजार परता पिया हाता पोदाना पैसा फसाई गया होऊनों भाहन थता वेपारी संजी भाई साइब क्राइं पोलीस मततक मा फरियाद नोंधा आ वी हती साहबे कराए में तेवोने पकड़ी पाड़ी पांच रे पूरीया हाथा पोलीसे तेवोने पास थी चार मोबाईल और लेप्टप कबजे करिया हाथा जिसमें अपरादी फॉक्स और एक्स कंपनी की लिंक विक्टिम्स को भेजते थे और उस लिंक के मार्फत उनसे पैसे मंगाते थे इस पैसा मंगाने के लिए अंगड़ी या पेड़ी का भी इस्तेमाल किया जाता था इस तरीके से कुल साड़े पंद्रा लाख रुपया इन्होंने विक्टिम्स से यानि भोग बननार से मंगाया और कुल 76,000 रुपया वापस किया इस तरीके से 14,000 लाख चुमत्र हजार रुपी की चीटिंग का गुना पुलिस के पास रेजिस्टर हुआ था ये टेक्निकल सर्वलेंस के अधार पर कुल तीन आरोपियों को पकड़ने में पुलिस को सफलता मिली है साइबर क्राइम सेल ने रेहान सन अफ वारिश अर्शद खान जो स्टूडेंट है और रांदेर सूरत में रहता है इसके अलावा जदा शाजेब सन अफ जदा अहमद जदा ताजमीन शेख ये औरिजनली धोराजी राजगोट का रहने वाला है हाल में सूरत में रहता है और तीसरा मुहमद जायद सन अफ मुहमद उमर मुहमद मेमन ये भी अभी सूरत में रहता है और इन लोगों ने मिलकर जो क्राइम को अंजाम दिया उसकी पूरी इन्वेस्टिकेशन करने के बाद इन तीनों को पुलिस के द्वारा आरेस किया गया है इन में से दो रांदेर में रहते हैं और जो तीसरा है उसकी जंता मारकेट में महिदर पुरा में मॉबाइल की दुकान है इनके पास से चार मॉबाइल फोन और एक लैप टॉप पुलिस ने कबजे किया है इस तरह के साइबर क्राइम से बचने के लिए कोई भी foreign currencies में investment करने के लिए आपको ललचाए कि आपको इसमें return बड़ा अच्छा मिलेगा तो इस तरह की लुबावनी बातों में ना आए और इस तरह का कोई investment ना करें इसके साथ साथ यदि कोई भी company आपको investment करने के लिए कोई प्रलोबन देती है तो उसकी official तरीके से उस company की website से या वहाँ जाकर उसकी पूरी जाज परक करने के बाद ही कोई पैसा invest करें otherwise इस तरह के criminal आपके पैसे को cheating करने के लिए हमेशा जाल बिचा के तैयार रहते हैं इस case को detect करने में भी cyber cell की team को अच्छी सफलता मिली है उनको मैं अभिनदन देता हूँ